अरे तेरो
किया काका के करो रेगिस्तानी जहाज कने
के के करूं, रेगिस्तान जहाज लैंड कर सी अब।
लैंड कर तो करन दियो, ग्राउंड क्लियर है, पैसेंजर तो पहले ही उतार रखे हैं।
हाँ पैसेंजर तो उतार दिया, अब पाछी उड़ान की तैयारी में है।
इंगा तकलीफ के है?
तकलीफ इंगे क्या है, तकलीफ मेरे है।
थारे के तकलीफ है?
बटका बोडा तेरे तकलीफ कोनी होगे?
बात तो वही है।
बटका बोडे
अच्छा जना तकलीफ ही पड़ी है, आ तो पत्थर में गोबो सो गाल दे।
और तो सोई की ठीक है इंग माई, पर बटका बोडे है कोई इलाज को नहीं गए।
उपाय एक वो कुलड़ी ऐसा मुंडा को है नहीं, वो के नाम बिंगो?
कुलड़िया के मुंडे को सो तो वो एक ही है, वो मुरारी हो।
हाँ वो मुरारियो, बिंगे ऊंट खानो हो, बन के इलाज करियो बिन पूछ लियो।
हाँ हाँ अच्छा अच्छा यहाँ गए जना भाया मैं भी कन जाऊं।
हम्म
देख मन टाइम तो कोनी तन चाह पानी पान खातर, तू आयो तो चाह पीण नहीं, पर ठीक है भी कन जा गया हूं मैं, फिर पास कर दी। अरे किया मुरारी,
हाँ ठीक है, लाग रहा
के काम धंधा हो रहा है आजकल?
बस सही घर वाला रुआ। तेरो क्या आन हो गयो आज?
अरे क्या आनो हो गयो, मैं तो एक उपाय पूछना आयो तने।
अच्छा पूछ।
मारे एक ऊँटियो है खानो, वो तेरा एक ऊँटियो कोनी हो खानो, बिंगो के इलाज करियो होते हैं?
हम्म
आ, अब तास इलाज।
हाँ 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 इलाज तो करियो बिंगो।
हाँ के करियो?
इलाज के करियो जिया आधा किलो तो ले रहे हो गून, बिंगा बनाया गून का लड्डू,
गून। अच्छा गून का लड्डू, हाँ
मिश्री ले आओ दो किलो,
दो किलो मिश्री, ठीक है।
और किरासनी तेल पांच लीटर,
ले ले सुन ले किरासनी तेल।
अच्छा ठीक है ठीक है। हाँ
और आपने वो ग्रीस हवे नहीं ग्रीस वो ले आओ दो किलो,
हाँ ग्रीस दो किलो,
और आपने नावण कर गया मैं बस साबुन का टुकड़ा पड़ा रहे नहीं छोटा छोटा,
हाँ टुकड़ा पड़ा रे नहीं।
बे बहुत सारा बेड़ा वेड़ा ना हम्म बे लिन्या।
अच्छा
और घरे बे बहुत सारी दवाइयां पड़ी रहे नहीं, जिया पेट दुखण की, माथो दुखण की, बुखार की, बावबादी की, गैस बे गोलियां ले गए।
हाँ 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 ठीक है ठीक है। फिर
और बीस किलो नीरे का मैं ये गोल बनायो, वो गोल बना के दिन्यो।
अच्छा ठीक है ठीक है समझ गयो,
अरे सुन तो शुरू हो रहा,
मैं बाद में सुन सु भी ऊँटियां संभालू पहले जाके।
अरे बात तो सुने,
अब वो क्या थम्मे।
पूरी सुने ही हो नहीं।
चारा खाने उग जावे।
अरे वो के इलाज बताए हो भी ऊँटे के झागान लाग रहे।
हाँ तो जाग तो मेरे लगे आने लग गया।
अच्छा झाग तेरे लगे आन लाग रहा के?
अरे तो सुन तो शुरू हो रहा था मैं।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
अरे अच्छा आदमी है यार। ए है जागिंग अजी बारे ऊँटे किया मैं।
अरे वो के इलाज बताया, वो ऊँटियो तो गलेटा खान लाग रही है।
अरे तो गलेटा तो मेरे लिए खाई।
अच्छा तेरे लिए खाई गए, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
अरे तो सुन तो शुरू। अच्छा मिनख है
अरे वो के इलाज बताए हो, वो ऊँटिया से मर गयो।
के हो। हाँ तो मेरे लिए तो मर गयो। हाँ तो पूरी बात ते सुनी कटे मैं कू तू थमरे थमरे तू तो दे दब चंटी दे दब चंटी, पण अब खावे गई यहाँ बता।
खा गया।
नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर राजेंद्र बंसल है। मैं when and pen expert हूँ। आज हम बात करेंगे वेरिकोज वेन्स के बारे में। वेरिकोज वेन्स बीमारी में पैरों के हिस्से में गहरे नीले रंग की टेढ़ी मेढ़ी फूली हुई नसें होती हैं, जिसकी वजह से मरीज को ज़्यादा लंबे टाइम तक खड़े या बैठे रहने पर दर्द का होना, भारीपन का हो जाना, सूजन का आना, जिसमें कि मरीज़ थोड़ी देर के लिए आराम करता है तो उसको आराम मिल जाता है। और साथ ही साथ अगर बीमारी ज़्यादा है तो पैर के निचले हिस्से में कालापन का आना या जख्म का बन जाना। अमूमन बोल दिया जाता है कि इस बीमारी का इलाज संभव नहीं है या मरीज चमड़ी के डॉक्टर को दिखाता रहता है तो और एंटीबायोटिक के कोर्सेस लेता रहता है, परंतु अब बिना चीरफाड़ वाली प्रक्रिया के माध्यम से इस बीमारी यानी वेरिकोज वेन का इलाज संभव है। इसमें लेज़र, आर एफ ए, मौका, वीनासील या स्क्लेरोथेरेपी प्रक्रिया के माध्यम से इसका इलाज किया जाता है। इस प्रक्रिया में मरीज के घुटने से नीचे अल्ट्रासाउंड में देखते हुए एक वेन को पंक्चर किया जाता है और फिर उसी छोटे से होल के द्वारा, छोटे से छेद के द्वारा लेज़र और आर एफ ए का पतला फाइबर डालकर उस नस को बंद कर दिया जाता है। इसका फ़ायदा मरीज़ अगले ही दिन काम पर जा सकता है, कोई इन्फेक्शन का चांस नहीं रहता। तो अगर किसी को वेरिकोज वेन से संबंधित समस्या है जिसमें पैरों में भारीपन, सूजन का आना, फूली हुई नसों का दिखाई देना, तो तुरंत when expert से परामर्श लें और इस बीमारी से मुक्ति पाएं। धन्यवाद।